दोस्तों नमस्कार, मैं doctor Pradeep Kumar Singh, senior orthopaedic consultant, आप सभी लोगों का Om Sai ortho and physio centre में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि जो एंकल जॉइंट है उसके अंदर स्वेलिंग के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। कई बार पेशेंट को एक एंकल जॉइंट में, कई बार पेशेंट को दोनों एंकल जॉइंट में स्वेलिंग होता है। कई बार ये स्वेलिंग पेनलेस होता है जिसमें कोई दर्द नहीं होता, कई बार ये स्वेलिंग पेनफुल होता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि किस कंडीशन में पेनलेस बाइलेटरल मीन्स दोनों टखने जो एंकल जॉइंट में सूजन होता है और किस में पेनलेस यूनिलेटरल में होता है या किस कंडीशन में स्वेलिंग के साथ पेन होता है। दोस्तों जिनका वेट ज़्यादा होता है, जो अपने नॉर्मल हाइट और वेट के से ज़्यादा वेट के होते हैं, ओबीज होते हैं, उन लोगों को भी कई बार दोनों एंकल जॉइंट में स्वेलिंग होता है और नॉर्मली ये स्वेलिंग पेनलेस होता है, मतलब इसमें दर्द नहीं होता। दूसरी पॉसिबिलिटी है कि वेनस जो होती है, वेनस इनसफिशिएंसी। कई बार क्या होता है कि जो हमारे जो ब्लड वेसल्स हैं, जो वेनस होता है, जो नीचे से ब्लड हमारी हार्ट को जाती है और ऊपर जब हमारी ब्लड चढ़ती है तो वाल्व होता है जिससे हमारी ब्लड नीचे से ऊपर हार्ट तक पहुंचती है। तो कई बार जो वाल्व में कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है कि पूरी ब्लड ऊपर नहीं चढ़ पाती, तो जिसकी वजह से कुछ ब्लड हमारी नीचे रह जाती है, तो उसकी वजह से भी कई बार हमको एंकल जॉइंट में स्वेलिंग हो सकता है। इसको कहते हैं वेनस इनसफिशिएंसी। उसमें कई बार एक एंकल में हो सकता है, कई बार दोनों। अगर दोनों तरफ की वेनस इनसफिशिएंसी होगी तो दोनों एंकल जॉइंट में स्वेलिंग होगी, अगर एक तरफ की होगी तो सिर्फ एक में। इसको एक वेरिकोज वेन भी इसी को कहते हैं हम। तो वेनस इनसफिशिएंसी का एग्जांपल सबसे बेस्ट और वेरिकोज वेन है जो सबसे कॉमन होता है, वो बाइलेटरल भी हो सकता है और यूनिलेटरल भी हो सकता है। तीसरा कारण होता है बाइलेटरल एंकल और फुट के स्वेलिंग का प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी में भी कई बार हमारी दोनों एंकल जॉइंट स्वेल कर जाती है और प्रेगनेंसी में नॉर्मली इसलिए होता है कि उसमें हमें वाटर रिटेंशन थोड़ा ज़्यादा होता है। कई बार यूटेरस की वजह से हमारे वेन के ऊपर जो है प्रेशर पड़ता है, तब भी जो है हमको बायलेटरल दोनों पैरों में एंकल जॉइंट पर स्वेलिंग होती है। इसमें भी स्वेलिंग के साथ दर्द नहीं होता। एक कंडीशन है हार्ट फेलियर। अगर किसी को हार्ट फेलियर के चांसेस होते हैं, जिसके हार्ट वीक है, जो पंपिंग प्रॉपर नहीं करता, उनमें भी ये बायलेटरल एंकल जॉइंट में स्वेलिंग हो सकता है। उसको कहते हैं C H F, congestive heart failure, जिसमें भी पैरों के अंदर सूजन आता है और वो दोनों पैरों के टखने में और पंजे में दोनों तरफ सूजन लगेगा।
और एक कंडीशन है क्रोनिक रीनल फेलियर, जिसको किडनी की समस्या हो, किडनी धीमे धीमे जो है वो ख़राब हो रही है, तो उसमें भी कई बार पंजे में और टखने में, पैर में सूजन आ जाता है, वो भी जिसमें दोनों पैरों में नॉर्मली सूजन आता है, तो ये भी सूजन के साथ दर्द नहीं होता। तो एक हो गया किडनी की प्रॉब्लम और हार्ट की प्रॉब्लम। कई बार होता है कि जैसे एक तरह की आर्थराइटिस होती है जिसे कहते हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस, उसमें भी बहुत लोगों को एंकल में, फुट में स्वेलिंग होती है और आर्थराइटिस में कई बार स्वेलिंग के साथ पेन भी होता है। दोस्तों एक कंडीशन होता है डीप वेन थ्रोम्बोसिस, जिसके अंदर की खून की नसों के अंदर क्लॉट जम जाता है, तो उसके अंदर नीचे से ब्लड फ्लो ऊपर प्रॉपर नहीं जाता, तो उसमें भी पैरों के अंदर सूजन और पंजे और टखने के अंदर सूजन आ जाता है। इसमें अगर एक पैर की नसों के अंदर क्लॉट हो तो एक ही पैर में स्वेलिंग आएगी, अगर दोनों पैरों की नसों में क्लॉट हो तो दोनों पैरों में स्वेलिंग आएगी। दोस्तों एक होता है लीवर डिजीज। कई बार लीवर डिजीज हो किसी को, लीवर की प्रॉब्लम हो, जैसे कोई लीवर की सीरोसिस होती है या कोई लीवर की क्रोनिक इलनेस होती है, उसमें भी हमारी बायलेटरल पीडल इडीमा और एंकल जॉइंट के अंदर भी स्वेलिंग हो सकती है। क्योंकि लीवर की प्रॉब्लम होती है तो हमारी जो बॉडी के अंदर ना प्रोटीन प्रॉपर अच्छे तरीके से नहीं बन पाता, जिसकी वजह से हमारी पैरों में स्वेलिंग आती है। किसी किसी को खून की कमी होती है, जैसे एनीमिया होती है, सीवियर एनीमिया, उन कंडीशन में भी दोनों पैरों के अंदर बायलेटरल पीडल और एंकल के अंदर एडिमा हो सकती है। और किसी को लिम्फेडीमा हो, लिम्फेडीमा तो लिम्फेटिक एक तरह के फ्लूइड होता है जो नीचे से ऊपर जाता है। कभी कभी लिम्फेटिक्स जो चैनल होते हैं उसके अंदर ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, तो उसके अंदर भी पैरों के अंदर जो है सूजन आ जाती है। लिम्फेडिमा का सबसे बेस्ट एग्जांपल है दोस्तों फाइलेरिया। फाइलेरिया में क्या होता है कि जो लिम्फेटिक चैनल्स होते हैं उसके अंदर फाइलेरिया के वर्म होते हैं, वो जाके उसके अंदर फंस जाते हैं, ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं, जिसकी वजह से सारा लिम्फ जो फ्लो होता है वो नहीं हो पाता। इसकी वजह से पैरों के अंदर मोटा हो जाता है, सूजन आ जाती है। टखने में और पंजे में दोनों तरफ या एक तरफ जो है स्वेलिंग हो सकता है। दोस्तों अगर एक और हिस्ट्री हो किसी को कि प्रीवियस इंजरी हो surgery की, जैसे कूल्हे के पास कोई surgery हुई हो या पेल्विस के ऊपर कोई surgery हुई हो या फिर एंकल के ऊपर कोई surgery हुई हो, नी के ऊपर कोई surgery हुई हो या फिर फुट के ऊपर कोई surgery हुई हो, उस कंडीशन में भी कई बार हमको पंजे में, एंकल में और फुट में सूजन आती है। दोस्तों कुछ मेडिकेशन है, कुछ दवाइयाँ हैं जो खाने वाले लोगों को भी पंजे के अंदर और टखने के अंदर सूजन की समस्या होती है, जिसमें है एक मेडिसिन है एंटी डिप्रेसेंट, जो डिप्रेशन के मरीजों में भी दी जाती है और कई बार नसों की ताकत के तौर पर भी नसों के कमजोरी के मरीजों में भी दी जाती है। जैसे एग्जांपल है एमीट्रिप्टिलिन, नॉरट्रिप्टिलिन, इनको खाने से भी पैर के अंदर सूजन, जिनको खाने से एंकल जॉइंट के अंदर या फुट के अंदर कई बार सूजन आता है। एक होता है मेडिसिन जिसको कहते हैं कैल्शियम चैनल ब्लॉकर, जो कि बीपी के मरीजों में दी जाती है। जैसे कि उसके एग्जांपल है जैसे निफिडिपिन है या एम्लोडिपिन है या फिर एक वेरापामिल होता है। ये सारी मेडिसिन जिनको कैल्शियम चैनल ब्लॉकर जो बीपी की दवाइयाँ चलती हैं, उन लोगों में भी एंकल में और फुट में सूजन की समस्या आने की संभावना होती है। जैसे कुछ मेडिसिन है जैसे हार्मोन हम ले रहे हैं, जैसे कंट्रासेप्टिव पिल्स लेती हैं जो लेडीज लोग बर्थ बर्थ कंट्रोल के लिए पिल्स लेती हैं, वो स्टीरॉयड होता है, एस्ट्रोजन होता है या प्रोजेस्ट्रॉन होता है, उसकी वजह से भी कई बार हमको पैरों में सूजन की समस्या आती है। कई लोग कुछ मेडिसिन होती है जैसे ऑटोइम्यून डिजीज है, कुछ अस्थमा है की और तकलीफ है, जिस कुछ लोग ओरल स्टीरॉयड या इंजेक्टेबल स्टीरॉयड लेते हैं, उन लोगों में भी एंकल में और फुट में स्वेलिंग की संभावना कई बार हो जाती है। तो दोस्तों कुछ ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर जो स्वेलिंग है लेकिन साथ में पेन भी होता है, वो तीन चार चीज़ें हैं जिसमें ये सूजन भी होता है और दर्द भी होता है। उसमें सबसे पहला होता है कि एंकल के अंदर स्प्रेन हुआ हो या एंकल के अंदर स्ट्रेन हुआ हो या एंकल के अंदर कोई माइनर या मेजर फ्रैक्चर हुआ हो, तब भी पैरों के अंदर सूजन आ जाएगी और दर्द होगा। दूसरा, एंकल की ऑस्टियोआर्थराइटिस हो, उसमें भी सूजन होगी और दर्द होगा। और तीसरा है कि अगर कोई यूरिक एसिड बढ़ गया हो, जिसको कहते हैं गाउटी अर्थराइटिस, उसमें भी एंकल और फुट में कई बार सूजन और पेन आ जाता है। और लास्ट में होता है कि कोई एकाइलिस टेंडन होता है, जो पीछे एक डोरी होती है जो यहाँ पे जुड़ती है, कई बार इंजरी की वजह से वो ब्रेक हो गया हो, तब भी पेन और स्वेलिंग हो सकता है। तो दोस्तों मोटे तौर पर एंकल के अंदर स्वेलिंग और फुट के अंदर स्वेलिंग के यही कारण है जो सूजन के साथ पेन के साथ भी होता है, और कुछ ऐसे कारण हैं जो सूजन के साथ पेनलेस होता है, जिसमें दर्द नहीं होता। तो दोस्तों AnkleSwelling के बारे में यही मेरा इन शॉर्ट समरी डिस्कशन है। और आप सभी लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.